चाय पीने के जितने भी शौकीन लोग हैं उनके लिए खुश खबर, आप रेगुलर की दूध चीनी वाली चाय आराम से पी सकते हैं, इसे कोई साइड इफेक्ट नहीं। उल्टा चार ऐसी हेल्दी चीज़ें हम इसमें इंक्लूड करेंगे जिससे आपकी चाय टेस्टी तो बनेगी, आपके बॉडी में जो भी गंभीर बीमारियां हैं उसे दूर भगाने में हेल्प करेगी। ये चाय किस प्रकार से बनानी है, इसमें जो इंग्रेडिएंट इंक्लूड किए हैं उसके बेनिफिट्स क्या-क्या मिलेंगे और लास्ट में एक स्मार्ट टिप भी देखेंगे जिनकी चाय पीने के बाद एसिडिटी बढ़ती है उनके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेल्दी टेस्टी अमृततुल्य चाय बनाने के लिए हमें आधा कप पानी लेना है। इसमें रेगुलर की जो भी चाय पत्ती आप यूज़ करते हैं दो स्पून ऐड कर देना है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हाफ इंच का अदरक का टुकड़ा हम इसमें ऐड करेंगे। अदरक के टुकड़े के अच्छे से वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है और इसे कूट कर पीस कर इसमें ऐड करना है। अदरक का टुकड़ा हमारी चाय की टेस्ट तो बढ़ाता ही, इसके साथ ही इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं जो यूरिक एसिड को कम करता है, जोड़ों के दर्द में आराम देता है, सूजन को कम करने में और दर्द को कम करने में बेहतरीन रिजल्ट देता है। इसके साथ ही इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, वेट लूज करने में, डाइजेशन को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है, एसिडिटी कम करने में अदरक बेहतरीन रिजल्ट देता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे लेमन ग्रास, जिसे मराठी में गवती चाहा कहा जाता है। लेमन ग्रास के चार पांच पत्तियां लेनी है, काट लेनी है, इसे वॉश कर लेना है, फिर चाय में ऐड करना है। इसमें ढेर सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। ये एंटी डायबिटिक भी मानी जाती है। डायबिटीज़ के मरीज़ अगर इसे लेते हैं तो बेहतरीन रिजल्ट मिलते हैं। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके साथ ही जिन्हें भी किडनी स्टोन की प्रॉब्लम होती है, ये जो लेमन ग्रास का चाय आप पीते हैं तो बार-बार यूरिन जाने का मन करता है और यूरिन के मार्ग से सारे विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। किडनी स्टोन पिघलाने में बेस्ट रिजल्ट मिलता है। ये वेट भी लूज करता है। इसमें ढेर सारे ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो आपके इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें सिनेमन, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे। इससे चाय में मिठास बढ़ती है और इसके साथ ही इसमें एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं जो बॉडी में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन होता है उसे मिटाने में हेल्प करता है। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में हेल्प करता है। इससे वेट भी लूज होता है, कई सारी हेल्थ इश्यूज क्लियर होते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें एक छोटी हरी इलायची इसमें ऐड करेंगे। इसे अच्छे से खोल लेना है। इससे चाय की टेस्ट तो बढ़ती है, इसके साथ ही ये हमारे बॉडी में नसों को स्टिमुलेट करती है, नसों की ताकत को बढ़ाती है, ब्लड सर्कुलेशन को फास्ट करती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करती है। इसके साथ ही मॉर्निंग में जैसे भी आप ये चाय पियेंगे तो आपकी एनर्जी बढ़ाने में बेहतरीन रिजल्ट देगी। अब ये सारे चीज़ों को चाय पत्ती के साथ अच्छे से उबाल लेना है। उसके बाद हमें मिठास के तौर पर इसमें धागे वाली मिश्री एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, उसे भी पाउडर बना लेना है या फिर ऐसे भी आप ऐड कर देते हैं तो वो पिघल जाती है, इसमें मेल्ट हो जाती है। अगर आपके पास धागे वाली मिश्री नहीं है तो बूरा आप इसमें ऐड कर सकते हैं। रेगुलर की जो चीनी होती है उससे ये दोनों चीज़ें ज़्यादा हेल्दी होती है, जिसके साइड इफ़ेक्ट हमें नहीं होते हैं।
आप अगर रेगुलर की शुगर इसमें ऐड करेंगे तो काफ़ी कम, मतलब एक कप के लिए एक ही स्पून इसमें ऐड करेंगे तो आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगी। हमने चाय में जो चार इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं उससे आपको हेल्थ में ढेर सारे बेनिफिट मिलेंगे, लेकिन फिर भी आपको ज़्यादा चाय नहीं पीनी है। दिन भर में दो से तीन कप ही चाय पियेंगे, इससे ज़्यादा नहीं। जितना चाय पियेंगे उतनी शुगर आपके बॉडी में जाती है तो उसके साइड इफ़ेक्ट होंगे। इसलिए हमेशा ध्यान में रखना है कि दो से तीन कप ही, क्योंकि ज़्यादा कोई भी चीज़ हम लेते हैं तो वो जहर के समान ही होती है। अब देखते हैं स्मार्ट टिप, जिनकी चाय पीने के बाद एसिडिटी बढ़ती है उनके लिए। आप हमेशा ध्यान में रखना है कि खाली पेट चाय नहीं पीना है। आप कुछ ना कुछ थोड़ा सा खा लें, उसके हाफ आवर के बाद आपको चाय पीना है। खाना खाने के तुरंत बाद चाय पीने की कई लोगों में आदत होती है। हमेशा ध्यान में रखें कि खाना खाने के बाद वन आवर का गैप रखें, फिर चाय पिए तो आपको हेल्थ में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। अगर आप इस प्रकार से चाय पीते हैं, हेल्थ में अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं तो मुझे ज़रूर बताना। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.